दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे घर बैठे, जी हाँ गाइस, घर बैठे खुद से अपने Aadhar Card में करेक्शन कर पाओगे। जी हाँ गाइस, मान के चलो आपको अपना Aadhar Card में एड्रेस चेंज करना है, एड्रेस सही करना है, तो आप बहुत आसानी से कर पाओगे। इसके लिए आपको कहीं बाहर साइबर कैफ़े में पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। वहीं इसके अलावा अगर आप अपना डेट ऑफ बर्थ, नाम चेंज करना चाहते हो तो वो भी गाइस घर बैठे आप कर सकोगे। तो आज के इस वीडियो में हम गाइज आपको यही बताएंगे। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट कि चैनल पे नए हो, पहली बार आए तो हमारे मेहनत को सफल करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपका सब्सक्राइब हमारे लिए वरदान है। तो करते हैं अपने इस वीडियो शुरू, let's start. दोस्तों आपको सबसे पहले गूगल में जाके सीधे तौर पे Aadhar Card लिख देना है। Aadhar Card लिखने के बाद आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट में क्लिक कर दो, सेकंड वाले में। वहीं इसके अलावा गाइज यहाँ पे आपको ऊपर दिखाई दे रहा होगा माय आधार, यहाँ पे का आपको काफ़ी सारे सर्विस मिल जाते हैं, जैसे कि आप डाउनलोड कर सकते हो, अपडेट कर सकते हो, काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, चेक कर सकते हो स्टेटस। तो गाइज यहाँ पे मैं सीधे तौर पे तीसरे वाले में क्लिक करूँगा, यहाँ पे इसमें क्लिक करके इसको ओके कर दूँगा। और गाइज़ यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा। तो हमें यहाँ लॉगिन करना है, आपको अपने Aadhar Card को एंटर करना है जो आपका गाइज़ Aadhar Card है। इसके बाद आपको कैप्चा जो कोड है यहाँ पे वो डालना है। फिर आपको गाइज़ सेंड ओ टी पी में क्लिक करना है। यहाँ पे आपके फ़ोन में यानी कि रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आया होगा, तो जल्दी से हम इसको डालते हैं एक सेकेंड और कर देते हैं गाइज लॉगिन। तो गाइज़ हम अपने Aadhar Card में लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखेंगे, जैसे कि अपडेट Aadhar Online जो हम करने वाले हैं। वही इसके अलावा order Aadhaar P V C card, plastic card order कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो पी डी एफ के रूप में। आप यहाँ पे जनरेट वर्चुअल I D create कर सकते हो। खैर गाइस हमें अपना आधार अपडेट करना है तो इस वाले में क्लिक करेंगे, तीसरे वाले में, और यहाँ पे इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। हमें प्रोसेस्ड में क्लिक करना है। यहाँ पे गाइस आपको दिखाई दे रहा होगा इतने सारे ऑप्शन, ये सब चीज़ आप सही कर सकते हो, नाम, date of birth, gender, address. दोस्तों यहाँ पे आप एक बात गौर करो कि आपके जो डिटेल है उसके सामने लिखा हुआ है two update left, one update left, एक अपडेट लेफ्ट, यानी कि आप सिर्फ इतने ही बार अपडेट कर सकते हो लाइफ टाइम में। जी हाँ गाइस, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल ही ध्यान से काम करना है। बाकी आप भविष्य में कुछ चेंज करना चाहो तो इसके बाद शायद आपका ना हो। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा नेम में दो अपडेट कर सकते हो, डेट ऑफ बर्थ में एक बाकी है। तो गाइस मुझे अपना जो एड्रेस है उसको सही करना है, तो मैं एड्रेस में क्लिक करूंगा और प्रोसेस्ड में यहाँ पे गाइस मैं कर दूंगा क्लिक। यहाँ पे आपके सामने कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। ऊपर आपका करंट एड्रेस है और आपको यहाँ पे चेंज करना है। वहीं गाइज यहाँ डिटेल टू बी अपडेटेड में आपको अपना रिसेंटली एड्रेस डालना है। नीचे लिखा है केयर ऑफ। केयर ऑफ सीधी सी बात है, आपको अपने पिताजी का लिखना है। अगर आपकी शादी हो चुकी है, आप लेडीज़ हो, तो आपको अपने पति का यहाँ पे लिखना है। तो मैं जल्दी से ये लिख देता हूँ।
यहाँ पे आप लिखोगे तो गाइज नीचे हिंदी में भी आ जाएगा। फिर यहाँ पे आपको अपना हाउस नंबर लिखना है। तो गाइज जल्दी से मैं ये जितना भी गाइज डिटेल है इसको भर देता हूँ। स्ट्रीट नंबर, गली नंबर आपको लिखना है। तो गाइज इसको आपको फिल करना है। एरिया, आपका जो एरिया है यहाँ पे आपको वो लिख देना है। आपको गाइज सारे ही डिटेल में गाइज यहाँ पे देने वाला हूँ, तो आप वीडियो को स्किप मत करो, शायद गाइज आपसे कुछ गलती हो जाए। खैर गाइज नीचे हम जाएंगे, आपको लैंडमार्क में यहाँ पे आपका जो लैंडमार्क है वहाँ डालना है। पिन कोड गाइज आपको डालना है। पिन कोड डालते ही आपके काफ़ी सारे एरिया यहाँ पे, मतलब आपका जो एरिया है वो यहाँ पे पूरी तरीके से गाइज आ जाएगा। जैसे कि आपका कौन सा है, नॉर्थ है, साउथ है। फिर गाइज यहाँ पे आपको अब रिलेटेड डॉक्यूमेंट डालना है, यानी कि आप एड्रेस चेंज करा रहे हो तो आपको एड्रेस का कोई प्रूफ देना होगा अपने पिताजी का या फिर अपने हस्बैंड का। तो यहाँ पे गाइज मैं सीधे तौर पे या गाइज सीधे तौर पे मैं बिजली बिल डालूंगा रिलेटेड डॉक्यूमेंट के तौर पे। तो मैं यहाँ ओके करता हूँ। ओके करने के बाद नीचे ऑप्शन दिखेगा अपलोड करने का, तो यहाँ पे कंटिन्यू टू अपलोड में गाइज जाता हूँ। हमारा कंप्यूटर खुल जाएगा, अगर फ़ोन से करें तो फ़ोन का खुल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने बिजली बिल डाल दिया है। यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन नहीं है। ऊपर देखो कुछ गलती हो रही होगी। यहाँ पे गाइज मैं कुछ भी नहीं काट रहा क्योंकि शायद कुछ गलती हो रही होगी, आपसे भी गलती होगी, तो आप ऊपर जाके देखें जहाँ रेड बना है वहाँ कुछ गलती है। तो यहाँ पे स्पेस गाइज आपको नहीं देना, एक सेकेंड, यहाँ पे एक्स्ट्रा स्पेस आपको देना नहीं है, तो दो स्पेस हो गया था। तो यहाँ पे नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो गाइज इनके आपको टर्म एंड कंडीशंस को आपको अलाउ कर देना है, दोनों का अलाउ करेंगे, नेक्स्ट में कर देंगे क्लिक। गाइज यहाँ पे आपको पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। गाइज कहने की बात यह है कि अगर आप सिर्फ एक अपडेट करो, मान के चलो आपको सिर्फ एड्रेस चेंज करना है, फिर भी पचास रुपये देना पड़ेगा। अगर दो तीन चेंज करो, डेट ऑफ बर्थ, नाम, फिर भी पचास रुपये देना पड़ेगा। तो आप बिल्कुल गौर से काम करें। खैर गाइज अब मैं सीधे तौर पर यहाँ पे टिक बॉक्स में गाइज यहाँ पे चेक कर दूंगा और सीधे तौर पे मेक पेमेंट में क्लिक करूंगा। अभी गाइज आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। आप कार्ड से, credit card, debit card, wallet से, सीधे तौर पे गाइज अगर आपको नेट बैंकिंग से करना है वहाँ से भी कर सकते हो। तो मैं अगर मुझे गाइज यहाँ पे पेमेंट करना है तो मैं सीधे तौर पे गाइज यू पी आई का सहारा लूँगा क्योंकि सबसे आसान यू पी आई है। प्रोसेस्ड में गाइज यहाँ मैं क्लिक करूँगा और आपको अपने फ़ोन पे में गाइज लॉगिन करना होगा। तो आपको यहाँ पे अपने फ़ोन पे का नंबर डालना है। तो मैं जल्दी से फ़ोन पे का नंबर डाल देता हूँ और उसमें गाइज एक ओ टी पी आएगा। आपके ओ टी पी को डालने के बाद, एक सेकेंड गाइज मैं ओ टी पी डाल देता हूँ। तो गाइज आपके ओ टी पी डालने के बाद आपको इस प्रकार का ऑप्शन दिखेगा, तो आपको पे में क्लिक करना है। अब आपके फ़ोन में पॉपअप में गाइज एक पचास रुपये का यहाँ पे नोटिफिकेशन आएगा, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इसको आपको पे करना है और आपके स्क्रीन के सामने सक्सेस गाइज लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा और आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखेगा, जैसे कि आपको सामने दिखाई दे रहा है। यहाँ पे सक्सेसफुल तरीके से गाइज आपका पचास रुपये का पेमेंट हो चुका है। अगर आपको गाइज एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो ताकि आगे आप दिखा सको। यहाँ पे गाइज आपको दिखाई दे रहा होगा आपके सारे डिटेल जो आपने यहाँ पे सही करवाया है वो भी और पहले का भी।
वहीं दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये जो छोटा सा ट्यूटोरियल है काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपको गाइस सब कुछ समझ में आ गया। अगर फिर भी कोई दिक्कत आ रही है, कोई परेशानी है तो कमेंट करें, आपके कमेंट का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।